Good morning students, welcome to science class. How are you? I hope you all are healthy and safe at home. And today we will start a new chapter that is garbage in garbage out. नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में हम गार्बेज के बारे में बात कर रहे हैं। स्टूडेंट, जैसे कि डेली लाइफ में हमारे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको कि हमें हमारी जिनके लिए वैल्यूज़ जो हैं वो लॉस्ट हो चुकी हैं, ये जो हमें नहीं चाहिए है ना, या जिनकी हमारी लाइफ में अब वैल्यू ख़त्म हो गई है, अब हमको हमें उनकी ज़रूरत नहीं है। या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमने यूज़ किया और फिर हम उसको फेंक देते हैं, तो वो सब वेस्ट है। यानी वेस्ट क्या है? Waste is anything which you throw away. अब ये वेस्ट सब जगह से आ रहा है। सपोज आपने कैंडी खाई, कैंडी खाने के बाद उसका रैपर को आप क्या करोगे? वेस्ट है, डस्टबिन में डाल दोगे। मदर ने खाना बनाया आपकी कुकिंग की, कुकिंग के बाद बहुत सारे पील्स ऑफ फ्रूट और वेजिटेबल्स के जो पील्स हैं वो बच गए, क्या करा उसका? डस्टबिन में डाल दिया। आपके ओल्ड शूज, स्लीपर्स, ये सब क्या है? वेस्ट है, आपको नहीं चाहिए, आप क्या करोगे? डस्टबिन में डाल दोगे। यानी ये सब वेस्ट है, जो आपके काम का नहीं है वो वेस्ट है, ठीक है। अब ये जो जितने भी all the wastage such as wrapper, old shoes, slippers, ये सब क्या है? इसको हम गार्बेज कह के घर से बाहर फेंक देते हैं। अब ये जो वेस्टेज होता है स्टूडेंट, ये सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैसेस भी हो सकता है। जितने ह्यूमन एक्टिविटीज जो जनरेट करती हैं वो वेस्ट सॉलिड, लिक्विड और गैसियस फॉर्म में होता है। इंडस्ट्रीज और एग्रीकल्चर जो एक्टिविटीज जनरेट करती हैं वो लिक्विड वेस्ट करती हैं, जैसे कि केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स जो कि रिवर में वॉश कर दिए जाते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा इंडस्ट्रीज और व्हीकल्स में बहुत सारा स्मोक निकल रहा होता है, प्रोड्यूसेस गैसेस, हार्मफुल गैसेस, है ना। वो क्या एग्जाम्पल है आपका? गैसियस वेस्ट का है। यानी कि वेस्ट जो है वो लिक्विड भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। सॉलिड वेस्ट जो होता है वो डिग्रेडेशन के मेथड के अकॉर्डिंग टू टाइप का होता है। On the basis of degradation two types of solid waste. First is biodegradable waste, second is non biodegradable waste. Biodegradable waste वो वेस्ट होता है जिसपे कि डिकम्पोजर्स डिग्रेडेशन के मेथड से उसको सिंपलर फॉर्म में चेंज कर देते हैं। यानी कि biodegradable wastes are those in which waste substances undergo degradation by action of decomposers. Decomposers class सिक्स में ही आपने चैप्टर वन में पढ़ा होगा कि जितने भी बैक्टीरिया और फंगस होते हैं वो डिकम्पोजर्स होते हैं और वो क्या करते हैं, बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंसेस को या वेस्टेज को सिंपलर फॉर्म में चेंज कर देते हैं, कॉम्प्लेक्स से सिंपलर फॉर्म में। आप Biodegradable wastes कौन कौन से होते हैं? फूड वेस्ट हो गया, dead and decaying plants and animals, ये सब जो है Biodegradable वेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। अब हम नेक्स्ट करते हैं Non biodegradable waste. ये कौन से वेस्ट होते हैं? ये वो वेस्ट है जो कि ब्रोकन डाउन नहीं हो सकते डिकम्पोजर्स के through, right. Non biodegradable waste are those in which waste substances can not be broken down by decomposers. जैसे कि प्लास्टिक है, मेटल, ग्लास, ये सब क्या है, ये आपके Non biodegradable wastes हैं। और आज के टाइम में हम इनका इतना यूज कर रहे हैं कि इसकी वजह से बहुत ही जो डिस्पोजल की प्रॉब्लम है, the disposal of non biodegradable wastage is a big problem nowadays, right. अब आता है कि जब आप कोई प्लास्टिक के जैसे टूथब्रश वगैरह है या आप और भी बहुत सारी प्लास्टिक के स्पून्स, प्लास्टिक के थर्मोकोल के ग्लासेस वगैरह जो हम यूज़ करते हैं, है ना, फिर हम क्या करते हैं, या ये बायोडिग्रेडेबल हैं या ये नॉन बायो Non biodegradable हैं, क्या है ये? तो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि इतना सारा जो Garbage हमारा रोज़ इकट्ठा होता है, इतना सारा Garbage, उसका क्या होता है, वो कहाँ जाता है, उसको रीयूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, या उससे कोई यूजफुल आइटम बन सकती है कि नहीं। तो ये जो हम पढ़ेंगे ये Waste management में पढ़ेंगे। Waste management क्या होता है? Waste management में कोशिश यही रहनी चाहिए सबसे पहले कि वेस्ट को सबसे अमाउंट में ही कम कर दिया जाए। आप कैसे कर सकते हैं आप बाय रिड्यूसिंग इट अमाउंट में क्या है, सबसे पहले तो आप वही चीज लें जिनकी आपको जरूरत है, अननेसेसरी शॉपिंग ना करें आप। सेकंड आपका क्या है कि आप लंच और डिनर के टाइम उतना ही फूड लें जितना कि आप कंज्यूम कर सकते हैं, ताकि फूड जो है वो वेस्ट ना हो। प्लास्टिक बैग के यूज़ को आप अवॉइड करें, पेपर की दोनों साइड यूज़ करें। बच्चे बहुत जो है पेपर को वेस्ट करते हैं तो वो ऐसा ना करें, दोनों साइड पेपर की यूज़ करें, क्योंकि जितना अगर आप वेस्ट को अमाउंट को कम करेंगे उतना ही उसके डिस्पोजल की प्रॉब्लम भी कम हो जाएगी, राइट। सेकंड आपका है by reusing the waste. Reuse कैसे कर सकते हो आप? बहुत सारे आपके प्लास्टिक के आइटम्स होते हैं घरों में, जार वगैरह, कंटेनर, उनको आप बाहर ना डालें, उनको आप रीयूज कर लें, दोबारा से उनमें कुछ और डाल लें सामान, कुछ रीयूज कर लें, राइट। थर्ड है आपका by recycling the waste. Recycle मतलब कि आप उनको दोबारा से उनसे कुछ और नया बन जाए, रिसाइकल हो जाए। जैसे कि बहुत सारे आपने देखा होगा मटेरियल्स हम लोग कबाड़ी वाला को देते हैं, जैसे ग्लासेस, पेपर, मेटल, ये सब क्या है, इनको रिसाइकल किया जा सकता है। इनको रिसाइकलिंग प्लांट में भेज दिया जाता है और वहाँ इनसे कुछ नए प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, तो ये रिसाइकल हो गया। Biodegradable जो वेस्टेज होते हैं उनको हम रिसाइकल कर सकते हैं कंपोस्टिंग के मेथड से। कंपोस्टिंग क्या होता है स्टूडेंट? कंपोस्टिंग होता है कि जब कोई सॉलिड वेस्ट है, जैसे कि हमने बात करी थी अभी Biodegradable wastes की, तो उनको जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं मैनवर में, तो उसको हम बोलते हैं प्रोसेस को कंपोस्टिंग, यानी कि conversion of solid waste into manure is called composting. अब स्टूडेंट बात करते हैं कि कंपोस्टिंग कैसे होती है या कहाँ होती है। तो आपने लैंडफिल का स्टूडेंट कभी नाम सुना है? लैंडफिल क्या होता है? लैंडफिल एक बहुत बड़े-बड़े लार्ज एरियाज होते हैं जो शहरों के बाहर होते हैं, जहाँ पर जितना भी वेस्ट होता है उसको डाल दिया जाता है डिस्पोज करने के लिए, वहां पर फेंक दिया जाता है। और ये लोगों के जो रहने वाले, जहाँ पर लोग रहते हैं वहां से ये बहुत दूर होते हैं एरिया, और गार्बेज को इन लैंडफिल्स में भर दिया जाता है और फिर भरने के बाद उसको सॉइल से कवर कर दिया जाता है, तो वो डिकम्पोज होता रहता है वहां पर कई समय, मतलब बहुत लंबा टाइम लग जाता है इसमें, अबाउट ट्वेंटी इयर्स तक ये सारा का सारा जो गार्बेज है वो रिटर्न हो जाता है और फिर उसमें जो है वो पूरा सॉइल बन जाता है, सॉइल और मैनवर की फॉर्म में चेंज हो जाता है। तो ये कंपोस्टिंग का मेथड होता है जिसमें वो सारा गार्बेज जो है चेंज हो जाता है, राइट, कंपोस्टिंग, कंपोस्ट की फॉर्म में। अब आपने देखा होगा कि जैसे कि आपको दो डस्टबिन दिखाई दे रहे हैं, एक ब्लू कलर का और एक ग्रीन कलर का। ब्लू वाला Non biodegradable है और ग्रीन वाला बायोडिग्रेडेबल है। तो इनका क्या पर्पस है कि इसमें आप जो है जो वेस्ट डाला जाए वो डस्टबिन का जो कलर है उसको देखकर उसमें डाला जाए। जैसे कि ब्लू वाले में जो नॉन बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक की बॉटल्स हैं, ग्लासेस है ना, आपके मेटल वगैरह का कुछ भी है वो आप इसमें डालें। और बायोडिग्रेडेबल में आपके पील्स ऑफ फ्रूट, वेजिटेबल्स वगैरह हो गया, dead and decaying animals, plants वगैरह, इस तरह से कुछ जो भी आप बायोडिग्रेडेबल जो भी है आपके चांसेस या वेस्ट, उनको हम ग्रीन वाले में डालें। तो इस तरह से। अब स्टूडेंट एक क्वेश्चन और आता है कि जब हार्वेस्टिंग होती है उसके बाद बहुत सारा जो है वहां पर आपने देखा होगा फील्ड्स में बहुत सारी crop remaining part, dry leaves वगैरह बच जाता है, हस्क बहुत तिनके वगैरह बहुत सारे बचता है। उसका क्या किया जाता है? फार्मर क्या करते हैं उसको? स्टूडेंट फार्मर उसको बर्न कर देते हैं, लेकिन ये अच्छी चीज़ नहीं है। बर्निंग की प्रोसेस से क्या होता है? सफोकेशन हो जाता है, अनकंफर्टेबल हो जाता है।
ऐसी प्रैक्टिसेस करने से बहुत नुकसान हो जाता है, जो वहाँ पर रहने वाले लोग हैं उनको बहुत सफ़र करना पड़ता है, सफोकेशन होता है, अनकंफर्टेबल फील होता है, क्योंकि बर्निंग की प्रोसेस में क्या हो रहा है, बर्निंग की प्रोसेस में स्मोक, गैस, ये सब डस्ट पार्टिकल, ये सब प्रोड्यूस हो रहा है, जो कि हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही हार्मफुल है। तो हमें ऐसी प्रैक्टिसेस नहीं करनी चाहिए, हमें बर्निंग नहीं करना चाहिए। यानी बर्निंग कोई सॉल्यूशन नहीं है वेस्ट को कम करने का, तो आपको इस तरह का बर्निंग की प्रोसेस नहीं करनी चाहिए। इसके लिए हमें कुछ और सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए। इसको हम कर सकते हैं, कंपोस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। तो उम्मीद करती हूँ स्टूडेंट आपको यहाँ तक ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले टॉपिक कवर करेंगे। Thank you.